हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आज आप लोगों का फिर से स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही पुरानी ट्रेडिशनल रेसिपी लेके आई हूँ, जिसका नाम है रिकवच। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इसको अलग अलग जगहों पर अलग अलग नामों से जानते हैं। ये अरबी के पत्ते से बनती है। चलिए देखते हैं ये कैसे बनी है, मैंने इसको कैसे बनाया है। इसके लिए मैंने एक बंच अरबी का पत्ता ले लिया। इसको अच्छी तरह से काट के इसके डंठल निकाल दिया। इसको अच्छी तरह से मैंने धो लिया है। कुछ मसाले लिए हैं, मैं से आठ नौ लहसुन की कर लिया, एक चम्मच जीरा, आधा चम्मच मिर्च और सात आठ हरी मिर्च ले लिया है, नमक और हल्दी ले लिया है। एक कटोरी दाल को मैंने रात भर पानी में सोक करने के लिए डाल दिया था, चना दाल। वो मेरा दाल फुल के रेडी हो गया। अब इन सबको हम ग्राइंड करेंगे। चने दाल को मैंने ग्राइंडर में डाल दिया है। साथ ही साथ मैंने जो भी मसाले लिए थे, जीरा, मिर्च, हरी मिर्च, नमक स्वाद अनुसार, सबको हम मिला करके अच्छी तरह से पीस लेंगे और पीस करके हम इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। जब हमारा पेस्ट रेडी हो जाएगा तो इसमें हम कुछ अलग से मसाले मिलाएंगे, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और नमक स्वाद अनुसार। इन सबको अच्छी तरह से फेंटेंगे और फेंटने के बाद हम इसमें थोड़ा कुरकुरा करने के लिए, इसका स्वाद और बढ़ाने के लिए इसमें हम चावल का आटा डालेंगे। अगर आपको चावल का आटा अच्छा नहीं लगता है तो आप चने के दाल के साथ ही दो च, दो चम्मच चावल को रात भर पानी में भिगोने के लिए डाल दीजिए और चने के दाल के साथ ही इसको पीस लीजिए। बट मेरे पास पाउडर है चने का, चावल का पाउडर, इसके लिए मैंने इसमें डाल दिया है और डाल के अच्छे से फेंट कर लिया है। इसके बाद हम पत्ते पे अच्छी तरह से इसको लगाएंगे। आप देख सकते हैं मैं इसको अच्छी तरह से पत्ते पे फैला फैला के मैंने लगा दिया है। अच्छी तरह से हर कोने पे लगा देंगे ताकि हमको एक पत्ते के ऊपर दूसरा पत्ता रखना है तो ये अच्छी तरह से चिपकेगा और हर पत्ते में मसाले का स्वाद आएगा। अब आप देख सकते हैं अब मैंने दूसरा पत्ता रखा है और इसको अच्छी तरह से लगाया है। अब ऐसे कर करके हम सारे पत्ते को एक दूसरे से जोड़ लेंगे, लगा लगा करके। इसमें इसकी सबसे बड़ी खूबी है इसको फोल्ड करना ही और इसके हर तरह से मसाले को, इसका मसाला ज़्यादा गीला नहीं होगा। अगर मसाला हम ज़्यादा गीला लगाएं पीसेंगे तो मसाला लगाने पर वो निकल जाएगा, चिपकेगा नहीं, स्टिकी नहीं होगा। अब देख सकते हैं मैंने दूसरा पत्ता फैला दिया और फिर मसाला लगाया है। ये पीस अच्छी तरह से लगा करके अब मैंने पूरे पत्ते को लगा दिया है, एक के ऊपर एक रख करके इसको फोल्ड करेंगे। फोल्ड ना, फोल्ड करने में भी एक बारीकी है। अगर हम बीच से अच्छी तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे कि बीच में बिल्कुल जगह ना हो, एकदम टाइट फोल्ड करेंगे। अगर बीच में जगह बनेगा तो ये हमारा अच्छी तरह से स्लाइस नहीं बनेगा। अब देख सकते हैं हम इसको अच्छी तरह से चारों तरफ से पहले मैंने पत्ते को फोल्ड कर दिया है और फोल्ड करने के बाद इसको दोनों हाथों की सहायता से उंगलियों से दबा दबा कर इसको हम धीरे धीरे फोल्ड करेंगे। धीरे से अच्छी तरह से फोल्ड करेंगे ताकि बीच में गैप ना बने। अगर बीच में गैप बनता है तो हमारा ये अच्छी तरह से स्लाइस नहीं बनेगा। देख रहे हैं मैंने एकदम दबा दबा के फोल्ड किया है और देखते देखते ये अच्छी तरह से फोल्ड हो गया है।
जब अच्छी तरह से फोल्ड हो जाएगा तो आप चाहे तो इसको धागे की मदद से बाँध भी सकते हैं बॉईल करने के पहले, और नहीं तो ये स्टिक हो जाता है तो इसको चिपका देंगे। हम बेसन की सहायता से थोड़ा बेसन एक्स्ट्रा लगा करके इसको अच्छी तरह से चिपका देंगे करके चिपका देंगे, और नहीं तो इसको आप थोड़ा धागा लपेट करके इसको बाँध सकते हैं। जब ये अच्छी तरह से बन जाएगा, ये देख सकते हैं मेरा ये रोल बन के रेडी हो गया है। अब इसको हम बॉईल करने के लिए पहले से मैंने स्टीमर में पानी रख दिया था और इसको डाल करके मैंने ढक दिया है। इसको 15 से 20 मिनट हम बॉईल कर लेंगे, स्टीम कर लेंगे, बॉईल नहीं करेंगे। और इसको फिर जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसको स्लाइस में काट देंगे। मैंने कुछ मसाले बचा के रख लिए थे, अब उसमें इसके स्लाइस को डिप कर करके मैंने पैन में तेल पहले से गर्म करके रखा था और इसको फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसको हल्का तिल और राई के साथ भी हल्का फ्राई कर सकते हैं और बिना मसाले के आप खा सकते हैं। इस, ये हर तरीके से टेस्टी लगता है। आप देख सकते हैं कितना स्वादिष्ट बना है, बहुत ही क्रिस्पी बना है, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you for watching my video.